Car insurance या फिर वाहन insurance में total loss क्या है, सबसे पहले हम ये समझते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर साधारण शब्दों में कहें हम तो दुर्घटनाग्रस्त वाहन की मुरम्मत या फिर उसकी रिपेयर का जो खर्चा होगा वो market value से अधिक होता है, तो उस केस में व्हीकल को total loss माना जाता है। तो फ्रेंड्स, market value से अगर हम रिपेयर पे अधिक पैसे खर्च करते हैं तो insurance कंपनी उस व्हीकल को total loss कर देगी। तो फ्रेंड्स, भारत में रेगुलेटरी नॉर्म्स के अनुसार अगर आपके वाहन की मुरम्मत की लागत उसकी IDV से 75% से अधिक होती है तो वाहन को total loss माना जाता है और IDV वाहन की market value ही होती है। और कोई भी कॉम्प्रिहेंसिव पॉलिसी होगी उसमें व्हीकल की IDV या फिर उसकी market value लिखी हुई आपको मिल जाएगी। और साल दर साल जैसे जैसे व्हीकल की एज बढ़ती है उसकी IDV, उसकी market value कम होती रहती है। तो मान लीजिए आपके व्हीकल की IDV 5 लाख रुपए है और उस व्हीकल का एक्सीडेंट हो जाता है, उस पर 4 लाख रुपए का रिपेयर का खर्च आता है जो IDV का 80% होगा, तो इस केस में आपका व्हीकल total loss माना जाएगा। और व्हीकल अगर चोरी हो जाता है तो भी उसको total loss में माना जाता है। अब फ्रेंड्स, बात करते हैं व्हीकल आपका total loss हो गया लेकिन आपको क्लेम कितना मिलेगा। तो क्लेम आपको मिलेगा उसकी IDV के बराबर, यानी कि उसकी जो market value होगी उसके बराबर आपको क्लेम मिलेगा। आपको उतना क्लेम नहीं मिलेगा कि आप एक नई गाड़ी खरीद सकें, क्लेम के पैसे से नई गाड़ी आप परचेज कर पाएं। तो फ्रेंड्स, अब आगे हम बात करेंगे कि IDV कैसे सुनिश्चित की जाती है। तो अगर आपने नया व्हीकल परचेज किया है, उसकी एज 6 महीने से कम है, तो आपका जो एक्स शोरूम प्राइस होगा उससे 5% माइनस करके जो है वो आपके व्हीकल की IDV निकलेगी। और अगर व्हीकल की एज 6 महीने से 1 साल के बीच में है तो एक्स शोरूम से 15% लेस किए जाएंगे और 1 साल से 2 साल के बीच में व्हीकल की एज है तो वो 20% लेस करके उसकी IDV निकलेगी। 2 साल से 3 साल तक व्हीकल की एज है तो एक्स शोरूम से 30% माइनस किए जाएंगे और 3 से 4 साल के बीच में 40% माइनस किए जाएंगे। वहीं चौथे साल से पाँचवें साल तक अगर आपकी व्हीकल की एज है तो एक्स शोरूम प्राइस से 50% माइनस किए जाएंगे। अब आगे बात आएगी कि 5 साल के बाद व्हीकल की IDV कैसे सुनिश्चित की जाती है। तो फ्रेंड्स, 5 वर्ष से पुरानी कारों के लिए पॉलिसी की रिन्यूअल के समय मालिक और बीमाकर्ता के बीच में जो आपसी सहमति पर एक वैल्यू निर्धारित की जाती है उससे हम IDV डिक्लेयर कर सकते हैं, IDV उसको मान सकते हैं, या फिर उसकी वैल्यूएशन करवा सकते हैं सर्वेयर से या फिर वैल्यूएटर से। तो दोनों ही केस में आपसी सहमति में या फिर वैल्यूएटर या फिर सर्वेयर से कोई भी हम ऑप्शन अपना सकते हैं। इस तरह से 5 साल के बाद व्हीकल की IDV निकाली जाती है। अब फ्रेंड्स, आपको फाइनेंशियल लॉस से बचने के लिए इंश्योरेंस कंपनीज ने एक एड ऑन कवर निकाला है जिसका नाम है रिटर्न टू इनवॉइस। अगर आप अपने व्हीकल के लिए रिटर्न टू इनवॉइस कवर लेते हैं तो आपको total loss की स्थिति में मिलने वाला क्लेम आपके व्हीकल की सारी की सारी कॉस्ट को रिप्लेस करेगा। आपको रजिस्ट्रेशन चार्जेस भी मिल जाएंगे, आपको टैक्स भी मिल जाएगा और यूं कह लीजिए कि आपके व्हीकल की जो ऑन रोड प्राइस थी वो आपको मिल जाएगी अगर आप अपने इंश्योरेंस में add on cover return to invoice add करते हो। तो ये व्हीकल की शुरू के पाँच साल में आप ले सकते हो। अगर आपके व्हीकल की एज जीरो से पाँच साल है तो ही आप रिटर्न टू इनवॉइस कवर ले सकते हैं। Thanks for watching this video.